देखिए, मैंने सारे मित्रों को सुना और इसमें कोई दो राय नहीं है कि महंगाई की मार पड़ रही है, और इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि सत्ता पक्ष के इकोनॉमिस्ट या जो भी नेता हैं वो इस पे डिबेट करने से बचते रहे हैं। आप इस चीज को प्रूव करेंगे कि बीजेपी का ऑफिस बनवाने में आरबीआई ने पैसा दिया है।
चावला जी आप रुकेंगे, आप बताइए,
अरे आप वो चीज नहीं, आप मुझे ये बताइए 70% पैसा कहाँ गया?
सूचना नहीं है और उसके Facebook पेज पर की
सरकार की जेब में, किसी नेता की जेब में गया, कहाँ गया?
70-65 मैं बता रहा हूं, 70-65।
सरकार, मुझे लगता है कि सरकार कृतबद्ध है। अगर किसी के पास कोई रिपोर्ट हो कि 70% पैसा modi जी ने अपनी जेब में डाल लिया, अमित शाह ने डाल लिया, या भाजपा को चुनाव रैली के लिए दे दिया आरबीआई ने, तो बताइए।
AK Mishra ji, AK Mishra ji, अभी मैं कुछ आंकड़े रखूंगा। मुझे एक बात, हमारे साथ जो मेहमान जुड़ रहे हैं उनसे आपका तारुफ करवा देते हैं। हमारे साथ इस वक्त इस चर्चा में शामिल हैं AK Mishra साहब, राजनीतिक विश्लेषक हैं, अपनी बेबाक राय के लिए जाने जाते हैं। हमारे साथ आज हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले AK Mishra ji, आपके पास आना चाहूंगा मैं, क्योंकि बीजेपी यहां पर मौजूद नहीं है और मेरी मजबूरी यह है कि मैं सत्ता से ही सवाल पहले करता हूं। लेकिन बतौर राजनीतिक विश्लेषक आपका आकलन क्या कहता है कि क्या वाकई में देश में महंगाई है या फिर नहीं?
नहीं चावला जी, इसमें कोई दो राय नहीं है और कोई मैनिपुलेट करने वाली बात नहीं है। ये महंगाई का मुद्दा है जो कि इकोनॉमिक मुद्दा है, न कि पॉलिटिकल। तो अगर हम इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो ज़्यादा अच्छी चीज़ें निकलेंगी।
हम्म
महंगाई देश में है और देश के साथ साथ विदेशों में भी महंगाई है।
हम्म
महंगाई का असर जनता महसूस कर रही है, सारी कंपनियां महसूस कर रही हैं, गाहे बगाहे पक्ष और विपक्ष की पार्टियां भी महसूस कर रही हैं और सरकार भी इस चीज को महसूस कर रही है।
हम्म हम्म
पहली चीज।
हम्म
दूसरी चीज ये हो गया कि ये बात भी सही है जो आपने बोला कि महंगाई एक इतना कॉन्सेप्चुअल चीज है, जो इतनी जरूरी चीज है कि महंगाई का असर अमीर गरीब सबके ऊपर पड़ता है। हर आदमी बोलता है कि चीजें महंगी हो गई हैं, उसके ऊपर कोई विशेष वार्ता, परिचर्चा या एनालिसिस नहीं हो रही है।
हम्म
और सत्ता पक्ष से भी मेरी ये शिकायत है कि उनके वक्ता प्रवक्ता भी इस विषय को टच नहीं करते हैं कि क्लेरिफिकेशन दे, चीजें बताएं।
हम्म
ठीक है भाई, 2 साल और महंगाई रहेगी, आप हमें बताइए, जनता आपके साथ है। अगर जनता आपके साथ नहीं होती तो आपको जिताती नहीं, लेकिन परिचर्चा तो होनी ही चाहिए, इतनी कॉन्सेप्चुअल चीज है। तो इसी के साथ मैं अपने प्रथम चरण का ये चीज ये मानते हुए कि वाकई में महंगाई है और इस पे एक बहुत विश्लेषणात्मक जो है प्रोग्राम हर जगह चलने चाहिए।
हम्म
महंगाई क्यों है, इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, सब लोग।
हम्म। अच्छा, महंगाई के भी फायदे होते हैं मिश्रा जी?
नहीं, बिल्कुल महंगाई के भी फायदे होते हैं, नुकसान भी होते हैं, दोनों चीजें होती हैं।
अच्छा, फायदे होते हैं। लेकिन अभी देश में क्या ये वाकई महंगाई के फायदे उठाए जा रहे हैं?
हाँ, एक फायदा तो उठाया जा रहा है ना, जो मैं आपको बताऊं, पहला फायदा ये है, अभी कुछ दिन पहले एक हमारे विपक्ष की पार्टी है, उसके टॉप लीडरशिप नेपाल में किसी, आप देखिए पार्टी वोर्टी जाके कर रहे थे किसी बियर बार वगैरह में।
नहीं, मेरी दिलचस्पी नहीं है उसमें, क्योंकि हर किसी की अपनी पर्सनल लाइफ होती है।
हाँ, तो ये फायदे हैं ना महंगाई के।
मिश्रा जी आपकी भी पर्सनल लाइफ हो सकती है ना, तो मैं किसी की पर्सनल लाइफ में झांकता ही नहीं, जिनका काम है झांकने का वो झांकते रहेंगे।
नहीं, कोई पर्सनल लाइफ नहीं है चावला जी, किसी की कोई पर्सनल लाइफ नहीं है।
लेकिन एक सेकंड मिश्रा जी, मैं डिबेट को डिरेल नहीं, मैं हाँ ठीक है सर, किसी की पर्सनल लाइफ नहीं है, आप फिर जाकर फिर मीडिया का काम भी ये नहीं है कि बेडरूम में जाकर जो है लोगों की फोटो खींचे, है ना, तो मैं उसमें जाना ही नहीं चाह रहा अभी, छोड़।
अरे वो पब्लिक था, वो पब्लिक रूम है, वो जो डांस बार है वो पब्लिक रूम है, वो कोई प्राइवेट बेडरूम नहीं था।
हाँ मिश्रा जी मुद्दे को डिरेल नहीं करते। आपने कहा कि सरकार चिंतित है, आपने कहा सरकार चिंतित है, सरकार इस बात को लेकर गंभीर है और महंगाई है, इस बात को लेकर सरकार ने इसलिए एक कदम उठाए। मैं करके AK mishra अपनी बात को रखिए, फिर उसके बाद गुलरेज शेख आपके पास आ रहा हूं, फिर कपीश जी आपके पास।
देखिए, मैंने सारे मित्रों को सुना और इसमें कोई दो राय नहीं है कि महंगाई की मार पड़ रही है, और इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि सत्ता पक्ष के इकोनॉमिस्ट या जो भी नेता हैं वो इस पे डिबेट करने से बचते रहे हैं। देखिए, स्वतंत्र भारत में या किसी भी देश में इकोनॉमी के मुद्दे पे दो पक्ष होते हैं, एक होती है सरकार, दूसरी होती है जनता। अब यहाँ पे एक चीज ये देखने वाली है कि महंगाई सरकार के लिए नहीं है। अभी पिछले महीने यानी आप अप्रैल में देखिए 1.68 लाख करोड़ का रिकॉर्ड जीएसटी का कलेक्शन हुआ है, तो सरकार के लिए महंगाई नहीं है, जनता परेशान है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। सरकार देखिए किस तरह से सरकार यहाँ पे उसकी प्रायोरिटीज है। मुझे ये लगता है कि आप ये देखिए जिस हिसाब से सरकार काम कर रही है, हाईवेज बनवाना, ऐसी जगह पे टनल बन रहे हैं जहां पे पहले आदमी तक नहीं जाता था, भारत का कोई आदमी तक नहीं जाता था, वहां हाईवे, रेल, ये सब चीजें बन रही हैं। श्रीनगर में रेल पहुंच रही है, डिफेंस के ऊपर खर्चे हो रहे हैं।
मतलब पहले विकास नहीं होता था, आप ये कह रहे हैं, मतलब पहले विकास,
नहीं, पहले विकास होता था, विकास तो अंग्रेजों के टाइम में भी हुआ, तो आप उसको विकास मानेंगे?
हाँ।
आप स्पीड देखिए ना विकास की।
अच्छा अच्छा अच्छा, इसलिए
चावला जी मुझे पूरा कर लेने दीजिए, दो पक्ष है। हाँ
भैया AK mishra जी, अपने नाम के आगे से पहले तो आप इकोनॉमिस्ट शब्द हटवा दीजिए। मुझे घोर आपत्ति है आपकी बौद्धिकता पर, क्योंकि इस तरह से इकोनॉमिस्ट नाम के आगे लिखकर जिस तरह की आप भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, मैं आपको डेटा बता दे रहा हूं। गौरव वल्लभ ने, कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने डेटा के साथ डिबेट किया है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी बात कही है। जीएसटी से सरकार ने कितना वसूला है और कितने का हाईवे बनाया है, ऑयल बॉन्ड पर कितना खर्च किया है, लोगों को खाद्यान्न फ्री में दिया है, इन सारे को जोड़ लिया जाए तो जीएसटी से जितनी वसूली है उसके 30% भी नहीं होता है। आप या तो आंकड़ा इकट्ठा करके एनालिसिस बात करिए।
अच्छा, तो बाकी का 70, नहीं, एक मिनट सुनिए, तो बाकी का 70%, अरे सुनिए, बाकी का 70% कहाँ गया ये उनको नहीं पता था, वो भी बता देते ना।
आप जिस चीज की बात, बाकी का 70% मैं बता रहा हूं, अब वही मैं आपको बताने जा रहा हूं बाकी का 70% क्या हुआ।
हाँ,
अभी इस देश में पवन हंस हेलीकॉप्टर बेचा गया, जरा पता करिए उसके खरीदार कौन है। एक फॉरेनर है जिसके बारे में कोई पता नहीं, एक ऐसा है जिसके बारे में वेबसाइट पर कोई सूचना नहीं है, और उसके Facebook पेज पर की
अरे आप वो चीज नहीं, आप मुझे ये बताइए 70% पैसा कहाँ गया? सरकार की जेब में, किसी नेता की जेब में गया, कहाँ गया?
70 पैसा मैं बता रहा हूं, 70 पैसा, हाँ 70% पैसे से भाजपा अपनी कार्यालय बनवा रही है, आरएसएस 5 स्टार होटल की तरह कार्यालय बनवा रहे हैं, चुनाव में खर्च हो रहे हैं,
एक मिनट चंद्रेश जी, डिबेट से।
आप एक मिनट सुनिए, आपने
मध्य प्रदेश में सरकार गिराए जा रहे हैं। सुन लीजिए AK Mishra ji, सुन लीजिए AK Mishra ji, सुन लीजिए, आपको इकोनॉमिक्स नहीं आती है, आप यहाँ बैठकर भ्रम मत फैलाइए।
जो इकोनॉमी की डिग्री ली है उसको फाड़ के फेंक दीजिए। इकोनॉमी की जो डिग्री ली है फाड़ के फेंक दीजिए। आप अपनी डिग्री फाड़ के फेंकिए।
मैं इकोनॉमिक्स से अवगत हूँ, मैं जानता हूँ ये जो प्रॉब्लम है वो संपत्ति के केंद्रीकरण से है, वह संपत्ति के
आप इस चीज को प्रूव करेंगे कि बीजेपी और कांग्रेस के जो बिल्डिंग्स बन रही है वो सरकार बनवा रही है। बीजेपी का हेड ऑफिस, बीजेपी के हेड ऑफिस की building बनाने के लिए
AK Mishra,
केंद्रीकरण से है,
सरकार ने funding दिया है,
AK Mishra, AK Mishra, please
संपत्ति के केंद्रीकरण से है।
आरबीआई ने फंडिंग दिया है।
इस देश में एक minute आप
please please please
आप अपनी डिग्री फाड़ के फेंकिए, कहाँ से आप
बताइए जरा, एक मिनट,
please
नकल करके पास हो गए हैं,
नहीं चावला जी जरा रुकिए आप, Chawla
please,
फाड़ के फेंकिए अपनी डिग्री।
जी आप रुकेंगे, चावला जी
एक मिनट,
आप इस चीज को प्रूव करेंगे कि बीजेपी का ऑफिस बनवाने में आरबीआई ने पैसा दिया है, भारत सरकार ने पैसा दिया है, किसने पैसा दिया है?
आप रुकेंगे, आप बताइए, आप सुनो चावला साहब, मैं बता रहा हूँ, सुनो सुनो AK Mishra
एक मिनट चंद्रेश जी,
नहीं, चावला जी को नहीं, हमको बताइए,
साहब, सुनिए।
एक मिनट,
हाँ AK Mishra साहब, आपको
BJP का हेड ऑफिस बनवाने में कौन सी बैंक ने पैसा दिया है?
बता रहा हूँ,
आरबीआई ने दिया है, किसने दिया है बताइए, कितना पैसा लगा है
आपको बता रहा हूँ, आपको मैं बता रहा
डिबेट
जो अभी आपने
हूँ,
डिरेल हो रही है,
बोला?
इस देश
ऑडियो नीचे करिए,
नहीं तो
के
ऑडियो नीचे करिए, प्लीज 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 प्लीज
डिग्री फाड़ के फेंकिए आप।
केंद्रीय गृह
समझिए
कहा था
मंत्री ने कहा कि वो
चंद्रेश जी, नो चंद्रेश जी, मैं बहुत बहुत गंभीर विषय है, आप एक मिनट, AK Mishra ji, AK Mishra ji no, AK Mishra ji no, एक सेकंड, एक सेकंड।
उलूल जुलूल वितर्क की बात कर रहे हो और economics में आप honours किए हुए हैं।
आप लोग जानते हैं पूरे देश में लाउडस्पीकर और बुलडोजर की सिवा चर्चा नहीं हो रही, और जहां हो रही है वहां आप लोग इस तरह से बहस, समझा करिए सर, समझा करिए। जो लोग देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, उनको पता तो चले कि हां देश में महंगाई है, उनको पता।
चावला जी, मैं बात अपनी कर रहा हूं, दो पक्ष होते हैं, मुझे कंप्लीट कर लेने दीजिए।
हाँ,
सरकार, मुझे लगता है कि सरकार कृतबद्ध है। अगर किसी के पास कोई रिपोर्ट हो कि 70% पैसा modi जी ने अपनी जेब में डाल लिया, अमित शाह ने डाल लिया, या भाजपा को चुनाव रैली के लिए दे दिया आरबीआई ने, तो बताइए।
AK Mishra ji, AK Mishra ji, अभी मैं कुछ आंकड़े रखूंगा, मुझे एक बात बताइए
जो पैसा है वो सरकार के पास है। सरकार की चुनौतियां और प्रायोरिटीज क्या है पहले इसको देख लीजिए।
AK Mishra ji, AK Mishra ji, AK Mishra ji,
विकास अंग्रेजों के टाइम में भी हुआ था तो विकास की स्पीड ये थी जो आज है। क्यों नहीं अंग्रेजों ने श्रीनगर तक रेल बनवा दिया?
AK Mishra ji, लॉजिक पे बात करें, लॉजिक पे बात करें, लॉजिक पे बात करें, लॉजिक पे। एक सेकंड सर, एक सेकंड।
डिफेंस की इतनी डील हो रही है, सरकार प्रायोरिटी इस चीज को दे रही है कि जो हमारी डील है डिफेंस की, सड़क बनना है, इसको हम 5 साल में 10 साल में बना के तभी हम दम लेंगे। इसीलिए आरबीआई के अधिकारियों ने बोला कि अभी कुछ और दिनों तक महंगाई रहेगी। सरकार समझौता नहीं करना चाहती है, सरकार को पैसे चाहिए और पैसे कहां से आएंगे? जब महंगाई बढ़ती है तो सरकार को टैक्स कलेक्शन ज्यादा।
AK Mishra, AK Mishra, हो गया, हो गया, हो गया सर, एक सेकंड, एक सेकंड। मतलब नींबू, मतलब 300 रुपए, मतलब 300 रुपए नींबू, मतलब 300 रुपए नींबू और 150 रुपए पेट्रोल खरीदने के लिए आप तैयार हैं, आप ये कह रहे हैं ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, खरीदो भाई, कौन मना कर रहा है आपको?
और जनता भी कहीं ना कहीं साथ है, नहीं तो जनता भी सड़कों पे निकल आती, जनता सरकार को उखाड़ के फेंक देती, जनता सेटिस्फाइड है। अरे मेरी अपनी बात नहीं है, मैं जनता की बात कर रहा हूं।
हाँ, आप अपनी बात कर रहे हैं।
मैं तो बोल रहा हूं विपक्ष निकले सड़कों पे, जनता लगातार चुनाव जिता रही है, तो इसका मतलब है कि जनता महंगाई को प्रायोरिटी ना दे करके विकास को प्रायोरिटी दे रही है।
एक मिनट, अगर आप चुनाव हाँ, ओके ओके ओके, कपीश जी अपनी बात रखिए, कपीश जी अपनी बात रखिए, फिर गुलरेज जी आपके पास आ रहा हूं। वो कह रहे हैं जनता जिता तो रही है।
यही सारे पैसे आप उठा के subsidy पे दे दीजिए, महंगाई खत्म हो जाएगी।
ओए AK Mishra ji please, AK Mishra ji अब हो गया, AK Mishra ji debate को डील मत करिएगा, मेरे पास बहुत सारे आंकड़े, मैं उस पर चर्चा करना चाह रहा हूं। कपीश जी रिएक्ट करेंगे, फिर उसके बाद गुलरेज जी आपके पास आ रहा हूं।
भाई AK mishra साहब का जवाब नहीं, और हम जवाब इन्हें नहीं दे पाएंगे, एकदम इनरेलीवेंट तथ्य बोल रहे हैं। मैं इसलिए कह रहा हूं कि गुफा काट करके रेल मनमोहन सिंह के समय से ही बन रही थी, जब उनके 10 साल था, टनल ना जाने कितने खुद चुके थे। ऐसा नहीं, हमारा देश चांद पे जा चुका, मंगल पे जा चुका, और ये पता नहीं कहाँ अटके हुए हैं कि कौन भेज रहा है। हमको कह रहे हैं मित्र, देखिए DRDO किसने बनाया, इसरो किसने बनाया, HAL किसने बनाया, ये सारी चीजें छोड़ दो। IIM किसने बनाया कहेंगे तो आप बता नहीं पाएंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर पे ये 51 लाख करोड़ रुपए विदेश से कर्ज ले लिए, और 65 साल की सरकारें जिसमें माननीय अटल जी की भी सरकार थी, वो सब मिला करके केवल 49 लाख करोड़ था कर्जा। आप सोचिए, हम नहीं कर पाएंगे इस तरह की बात। हम एक बात सीधी बात कर रहे हैं।
नहीं, तो ये 6 लेन की हाईवे क्यों नहीं आपने बनवा दी इसके पहले?
अरे भाई सुन तो लीजिए, अरे बोलो मित्र सुन लीजिए, अब
एक सेकंड प्लीज,
जब इतना विकास हो रहा था तो सड़क भी बनवा दिए होते पूरे देश में।
आपकी बात का ही जवाब दे रहे हैं। अरे भाई हम आपके बारे में एक बार भी बोले, अरे
70 साल
एक मिनट,
भाई मिश्रा जी, अरे
कोई कम है क्या?
एक मिनट, AK Mishra ji please.
सुनिए सुनिए, हमने आपके उसमें एक बार भी नहीं बोला है, आप हमारे मित्र हैं।
AK Mishra ji, अगर वाकई में इतनी महंगाई है, जनता त्रस्त है, सरकार मस्त है और मीडिया पस्त है, जो बात चंद्रेश जी समझा रहे हैं, नुकसान अगर वाकई में जनता का हो रहा है, लेकिन फिर भी देश में महंगाई पर चर्चा नहीं हो रही, क्यों? क्या लगता है आपको?
देखिए चावला जी, पूरे डिबेट को समझने के लिए एक उदाहरण मैं देता हूं। 1970-71 में अमेरिका इसी हालत में फंसा था जिस हालत में हम फंसे हुए हैं। अमेरिका की सरकार ने अपनी प्रायोरिटाइज डिसाइड की, उन्होंने टैक्सेशन में रिबेट नहीं दिया, उन्होंने कोई छूट नहीं दी, वो टैक्स बढ़ाते गए। उन्होंने आंख मूंद के एक काम किया, हाईवे बनाने शुरू किए, रेल रोड वगैरह सब बनाने शुरू किए, और ऐसा कई सालों तक उन्होंने किया। एक काम को खत्म कर दिया, उसका फायदा aaj tak अमेरिका ले रहा है। मैं बोलता हूं महंगाई को कम करना है तो एक आप काम करिए, जम के सब्सिडी दीजिए, पेट्रोल को 10 रुपए में बांटना शुरू कर दीजिए और 6 महीने के भीतर आप श्रीलंका बन जाइए। जनता समझदार हो चुकी है। अगर जनता सड़कों पे नहीं आ रही है तो जनता लॉन्ग टर्म विजन को समझ रही है। आप इतिहास उठा के अमेरिका का डेवलपमेंट देखिएगा, 1971 में ठीक यही कंडीशन थी, जनता महंगाई से परेशान थी, सरकार छूट देने को तैयार नहीं थी।
अमेरिका स्कूलों को बेचने का काम नहीं की थी, अमेरिका ने स्कूलों को बेचने का काम नहीं किया था, सार्वजनिक
अमेरिका,
अरे सर, जितने प्राइवेट अमेरिका में नासा और अंतरिक्ष विभाग भी प्राइवेट है, अमेरिका में नासा भी प्राइवेट है,
संपत्तियों को औरी कौड़ी भाव के भाव में बेचने का काम नहीं किया था। अमेरिका ने क्रोनी कैपिटलाइजेशन के मॉडल पर नहीं चला था। चंद उद्योगपतियों के हाथ में अपनी सत्ता को
ओके, और
अमेरिका में
खेलने का काम नहीं किया गया।
mishra
और आप डॉक्टर AK
बोइंग जेट बनाने वाला भी
जी ने कहा,
mishra, इसरो
प्राइवेट है।
ओके ओके ओके, mishra जी ने बताया कि परचेजिंग पावर के मामले में भी भारत और अमेरिका एक बराबर है।
किसने बनाया?
तो mishra जी बहुत अच्छा ज्ञान दिया आपने मुझे। mishra जी अब हो गया, एक मिनट। mishra जी, अमेरिका और भारत परचेजिंग पावर के मामले में एक बराबर है, आपने मुझे समझाया, thank you so much इस ज्ञान के लिए, इस ज्ञान के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक मिनट, एक मिनट गुर्रेज भाई, हो गया हो गया हो गया, चंद्रेश जी, चंद्रेश जी हो गया हो गया, एक मिनट हो गया। गुर्रेज भाई, मैं कुछ सवाल चलते चलते आपसे करना चाहता हूं। अब ये जनता का विवेक है, जनता को क्या दिखाया जाता है जनता वही देखती है ना। प्लीज गुर्रेज जी को स्क्रीन पर लेकर आएंगे और AK mishra जी भी हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू चलते चलते मैं चाह रहा हूं कि आपसे डिस्कस कर लूं, क्योंकि 8 महीनों में स्टील 100% महंगा हो गया, ईंट 44%, सीमेंट 38% महंगा हो गया, लेकिन फिर भी हमारे देश में चर्चा हो रही है बुलडोजर पर, हिंदू पर, मुसलमान पर और लाउड स्पीकर पर। महाराष्ट्र में तो कोहराम मचा है। लेकिन गुर्रेज भाई, कुछ सवाल और जवाब आपसे इसलिए चाहूंगा, कुछ आंकड़ों और कुछ इतिहास के पन्नों को मैंने पलट के देखा और मैं चाहूंगा कि आप स्क्रीन पर आए तो मैं उसकी शुरुआत कर पाऊं। हमारे देश में तमाम विषयों को लेकर इस वक्त चिंतन मंथन हो रहा है और मेरे देश की मीडिया इस बात को लेकर चिंतित है कि बुलडोजर और लाउड स्पीकर को लेकर, बुलडोजर और लाउड स्पीकर, पूरे देश ने कभी सोचा नहीं होगा कि एक महीने हम इस पर चर्चा कर सकते हैं, सिर्फ लाउड स्पीकर और बुलडोजर पर। एक महीना, जरा सोच कर देखिएगा कि इस पर एक महीना हमने खर्च कर दिया, एक महीना। अब मुझे एक बात बताइएगा चलते चलते, क्या पूरी बात को ध्यान से सुनिएगा गंभीरता से, क्या हमारे देश में ब्लैक मनी कितनी वापस आई इस पर चर्चा होनी चाहिए या फिर नहीं, या फिर बुलडोजर पर? क्या हमने नोटबंदी से हासिल किया, नोटबंदी से हमने क्या अचीवमेंट हासिल की, इस पर चर्चा होनी चाहिए या फिर लाउडस्पीकर बुलडोजर पर? मेक इन इंडिया जो हमने शुरू किया था उससे हमने क्या अचीव किया और क्या नहीं, क्या इस पर चर्चा होनी चाहिए या फिर बुलडोजर, हिजाब या फिर हलाल पर? क्या स्वच्छ गंगा पर चर्चा होनी चाहिए कि हमने गंगा को कितना स्वच्छ कर पाए, या फिर वाकई में हिंदू और मुसलमान पर, मुस्लिम यूनिवर्सिटी पर? क्या वाकई जो हमने गांव गोद लिए थे सांसदों ने, हमने मतलब सांसदों ने, हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि गांव गोद लीजिए, उस गांव का कितना विकास हुआ, गांव गोद में ही है या फिर वो गांव बड़े हो गए हैं, उस पर चर्चा होनी चाहिए या फिर रोज हिंदू और मुसलमान पर महफिल सजनी चाहिए? क्या वाकई में महंगे पेट्रोल पर देश में चर्चा होनी चाहिए या फिर हिजाब और हलाल पर? या बेरोजगारी के मामले में हरियाणा नंबर 1 हो चुका है, उस पर चर्चा होनी चाहिए या फिर बुलडोजर और लाउडस्पीकर पर? आपको क्या लगता है गुरेज भाई?
देखिए तिलक जी, ये तो आपका काम है कि आपको किस विषय पर चर्चा करानी है, लेकिन मैं आपको एक बात जरूर कहता हूं, आपने जितने विषय बोले, आप रोज इन पर चर्चा करें, मैं रोज आपके यहाँ बैठूंगा,
बहुत कम बीजेपी नेताओं में यह हिम्मत होती है सर,
मैं रोज बैठूंगा।
रोज बैठेंगे बेरोजगारी पर चर्चा करने के लिए,
आप बेरोजगारी पे करें, आप बॉर्डर डिफेंस पे करें, आप फॉरेन पॉलिसी के ऊपर करें, आप प्रधानमंत्री की जितनी योजनाएं एक एक योजना के ऊपर करें, मैं हर चीज पे बैठूंगा।
हर चीज पर।
आप भारत की पॉलिसी पे करें, सब पे करें।
तो आपको लगता है कि देश जो है वो अच्छे दिनों में, यही अमृत काल है हमारे लिए?
देखिए, मैं यही मानता हूं और मैं फॉरेन पॉलिसी का बेसिकली स्टूडेंट हूं, एक्सपर्ट भी उसी का हूं। तो मैं आज जो भारत की स्थिति देख रहा हूं दुनिया भर में, तो ऐसी स्थिति मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखी जितने वर्षों का मेरा अध्ययन है।
ठीक ठीक, ये आप बता रहे थे ना हम जीत रहे हैं, हम जीत रहे हैं और जनता हमारे साथ है, इसलिए ये सब कुछ हो रहा है।
और आज डेफिनेटली हिंदुस्तान बहुत अच्छा है, हिंदुस्तान को जो जगह मिलनी थी वो मिल रही है।
पता है कि मिश्रा जी क्यों हो रहा है? विपक्ष गायब हो गया, विपक्ष गायब हो गया।
मिश्रा जी, आपका फोन, आपका आवाज बंद है, म्यूट है आप।
देखिए चावला जी, वो बात नहीं है, विपक्ष गायब हो गया तो उसके लिए हम और आप जिम्मेदार नहीं है। विपक्ष के लोग तो अभी डिबेट छोड़ के भाग गए, इनको मैनर भी नहीं है कि 1 घंटे तक बैठे अगर कहीं आए हैं तो ऐसे थोड़ी होता है। देखिए मुद्दे की बात हम ये करते हैं।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं बस प्लीज चलते चलते जल्दी से, वक्त इजाजत नहीं दे रहा।
मैंने आप एक सवाल बड़ा बड़ा विचारणीय है कि आपकी सारी बातों को मैं मानता हूं, महंगाई है, सारी चीजें हैं, और सरकार हर वो काम कर रही है जिससे सरकार की इनकम बढ़ती है। सरकार का ये बिहेवियर क्यों है? इंडिया में भी एक बार सिचुएशन ऐसा आया था, हम सब्सिडी पे सब्सिडी आंख मूंद के देते जा रहे थे ताकि जनता खुश रहे, और हमें अपने सोने गिरवी रखने पड़ गए थे, और एक महीने या एक हफ्ते का हमारे पास पैसा था। मैंने इसीलिए बोला कि अमेरिका की 1971 की पॉलिसी ठीक आज की सिचुएशन इंडिया में वही है जो अमेरिका में 1971 था।
तो गरीब आदमी भुगतेगा, मिडिल क्लास ही भुगतेगा।
या आप श्रीलंका बनिए, या आप दूरदृष्टि लेकर के अमेरिका बनिए या श्रीलंका बनिए, ये देश की जनता डिसाइड करेगी।
सवाल यही था, सवाल यही था मिश्रा जी, तो जनता में आम आदमी ही क्यों भुगतेगा? सवाल यही है कि सिर्फ आम आदमी, middle class, lower middle class, गरीब ही भुगतेगा जी।
नहीं, ये भुगतने वाली बात नहीं है। देश की जनता इस सेक्रीफाइस के लिए तैयार है, इस त्याग के लिए तैयार है।
ओके मिश्रा जी, मिश्रा जी ओके, आप ये चाहते हैं 150 रुपए पेट्रोल हो जाए, ओके, आप चाहते हैं 150 रुपए।
देश की जनता चाहती है हम 4-5 साल कष्ट सह लेंगे, लेकिन इस समस्या को हम समूल खत्म कर देंगे।